सन पंद्रह हिजरी मुताबिक सन छः सौ छत्तीस ईस्वी में खलीफा ए दोम हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाह ताला अन्हो के अहदे खिलाफत में ओमान और बहरीन के गवर्नर हज़रत उस्मान बिन अबुल आस के हुक्म पर इनके भाई हज़रत हकम इब्ने अबुल आस सकफ़ी रदियल्लाह ताला अन्हुम की क़ियादत में बम्बई के करीब थाना के इलाके पर मुसलमानों का पहला हमला हुआ। उसके बाद गुजरात के इलाके भरूच और काठियावाड़ पर भी दरिया के रास्ते मुसलमानों ने फौज कशी की। इसके अलावा हज़रत अली रदियल्लाह ताला अन्हो के अहदे खिलाफत में भी बाज़ मुसलमानों ने, जिसमें सिरे फहरिस्त हारिस बिन मरह अब्दी थे, सिस्तान के रास्ते से भी सिंध की तरफ कुछ पेश कदमी की। सिंध पर मुसलमानों का कब्ज़ा हज़रत अली रदियल्लाह ताला अन्हो के अहद में हुआ। उस वक्त हज़रत हारिस अब्दी इन सरहदी इलाकों के गवर्नर ना थे, लेकिन उन्होंने सिंध पर कामयाब हमला किया। याद रहे कि इस ज़माने में सिंध का इत्तिफाक किसी एक सूबे के बजाय एक वसी खित्ते पर होता था, जिसमें शामिल मौजूदा सिंध, जुनूबी पंजाब, सरहद, बलूचिस्तान और गुजरात का शुमाली हिस्सा शामिल था। दूसरे अल्फाज में सिंध का मतलब था जुनूब में बजीरा अरब व गुजरात और शुमाल में जुनूबी पंजाब तक और मशरिक में मालवा और मगरिब में मकरान तक का इलाका। हज़रत मुआविया रदियल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में सन चवालीस हिजरी में सिंध गवर्नरी की ये जिम्मेदारी महलब इब्ने अबी सफ़रा को सौंपी गई। उन्होंने मुल्तान तक का इलाका फतेह कर लिया था।